दो प्रहरी पहरा दे रहे हैं, एक प्रहरी का सवाल और दूसरे का जवाब देखना। दो प्रहरी पहरा दे रहे हैं, अचानक सन्नाटा घिरता और अंधकार बढ़ने लगता है। तो एक प्रहरी ने दूसरे से कहा, ये अचानक सन्नाटा और अंधकार बढ़ रहा है क्यों, जरा देखना तो। तो दूसरा प्रहरी बोला, अंधे राजा की प्रजा कहां तक देखे।
आहा क्या बात है, क्या बात है,
तो ये जो सिनेमा बना रहे हैं, अवसरवादी लोग हैं, उनकी दृष्टि इतनी है, वो बेचारे कहां तक दूर तक देख पाएंगे। एक संस्मरण मैंने राहुल जी को यात्रा में सुनाया था। वो मुझसे बोले, बोले जी इनमें ये कंफ्यूजन क्यों है, ना इनकी कोई विदेश नीति है, ना इनकी कोई गृह नीति है, तदर्थवाद पे चल रहे हैं कि आज का दिन ढल गया, कल की कल देखेंगे।
क्या बात है।
तो हमारे एक मित्र थे कानपुर के, प्रमोद तिवारी, गुजर गए वो, उन्होंने एक अच्छी बात बताई, पूरा नक्शा समझ में आ जाएगा। वो बोले कि नब्बे पिचानवे साल पहले एक संगठन गठित किया गया इस उद्देश्य से कि पृथ्वीराज चौहान दिल्ली की गद्दी पर अंतिम हिंदू हृदय सम्राट था, तो हमें दिल्ली की गद्दी पर एक फुल फ्लेश हिंदू सम्राट बिठाना है। और साम दाम दंड भेद से वो सफलता अर्जित करने में इनको नब्बे पिचानवे साल लगे, लेकिन ये सफल हो गए। दिल्ली की गद्दी पर एक हिंदू हृदय सम्राट बिठा दिया। अब उस किताब में अगला पन्ना नहीं है कि करना क्या है।
आहा क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, अरे जिंदाबाद।
तो वहां जाकर के इनकी वो रेंज थी खत्म हो गई। बस अंतिम रचना पांच मिनट की सुना देता हूं। बड़ा अच्छा लगा अवनी बंसल जी, आपने ये टीम जुटाई और बड़ी कम संख्या में है, लेकिन मातृशक्ति भी यहाँ है। अगली बार जब कार्यक्रम हो तो महिलाओं को भी साथ लाना, क्योंकि देखो शादीशुदा हो तो पत्नी को साथ रखा करो, वरना मन की बात भी रेडियो से करते फिरोगे।
आहा।
हाँ, मन की बात। शरद जोशी जी गद्य पाठ करते थे, मैं भी उसी परंपरा का निर्वहन करता हूं। ये तो व्यंग्य के लिए बड़ी उर्वर भूमि है। पास में टिमरनी के हरिशंकर परसाई थे, हरदा के माणिक वर्मा थे, होशंगाबाद के सुरेश उपाध्याय जी।